मैंने आपको अभी बताया था क्या है हमारा प्रॉब्लम, बिट्स एंड बाइट्स, मैंने ऑलरेडी समझाया। बिट्स क्या है, बाइट्स क्या है। हाँ, storage use to store data permanently, कोई भी कैरेक्टर है उसको बाइनरी है, जीरो मतलब ये, वन मतलब कोई भी डाटा स्टोर है उसको वन बोलते हैं। तो ऑन या ऑफ, कोई भी चीज़ दो वर्ड में यूज होती है, ऑन ऑफ, लेकिन अपनी ऑन ऑफ स्विच है उसमें भी क्या होता है, नीचे गिराते हैं तो ऑन, ऊपर जाती है तो ऑफ, इस तरह कंट्रोल होती है। नो यस, ट्रू फॉल्स, ये सब जो कंट्रोल होती है वो लॉजिक है। तो इंग्लिश के लिए हमारा आस्की लैंग्वेज यूज होता है, ठीक है, आस्की लैंग्वेज हम यूज करते हैं। तो हमारा जो नॉर्मल लैंग्वेज है वो हमारा है नंबर सिस्टम्स है। तीन जा चार जात के नंबर सिस्टम्स आते हैं, decimal, binary, octal and hexa. देखो ये जानना ज़रूरी है, ये जानना ज़रूरी है क्यों कि आप अभी कोई भी फाइल खोलेंगे तो उसमें हेक्सा आता है, हेक्सा कोड्स, आपको समझ में नहीं आएगा ये हेक्सा क्या है। जैसे व्यू एम बी आर करेंगे, एम बी आर में डाटा है कि नहीं वो देखना है आपको, तो एम बी आर में भी आपको छल्ले फाइव फाइव ए दिखना चाहिए, वो हेक्सा कोड है। तो ये हेक्सा क्या है वो हमको समझना है। तो हेक्सा क्या है, बाइनरी क्या है, ऑक्टल क्या है, तो वो है। जैसे हमारी नॉर्मल लाइफ में हम डेसिमल यूज करते हैं उसमें टेन डिजिट आते हैं, ओके। जैसे हम जीरो जीरो से zero one, zero two, zero three, zero four, five, six, seven, eight, nine, nine के बाद वन यहाँ ले लेते हैं और वन जीरो से वन नाइन जाते हैं, फिर टू जीरो से टू नाइन जाते हैं, ठीक है। तो ये हमारा डेसिमल नंबर है। अब बाइनरी में क्या होता है, देखिए बाइनरी में सिर्फ दो वर्ड होते हैं, जीरो या वन। तो ये कैसा कैलकुलेट करेगा, तो पहले जीरो जीरो लेगा, zero one, one plus one ten, ten plus one eleven, इस तरह वो कैलकुलेशन करता है। आप लोगों को कैलकुलेशन नहीं करना है, लेकिन जस्ट नॉलेज समझना है कि बाइनरी में क्या स्टैंड होता है। अगर मेरे को जाए बाइनरी में फोर लिखना है तो मैं क्या लिखूंगा, देखिए वन हंड्रेड आएगा, फिर क्या आएगा एट में तो वन थाउजेंड आएगा, फिर सिक्सटीन में ये आएगा, इस तरह सबका कैलकुलेशन होता है, ठीक है। तो ये बाइनरी है। ऑक्टल में एटलीस्ट सेवन डिजिट आते हैं, ओके, जीरो टू सेवन, फिर सेवन के बाद एट नाइन कभी नहीं दिखेगा उसमें, वन जीरो से वन सेवन। और ये है हमारा मेन हेक्सा जो प्रोग्रामिंग में यूज होता है। आपको हेक्सा बराबर समझना है। तो हेक्सा में one two three four five six seven eight nine तक है। देखो टेन को उसने क्या लिखा, ए, हाँ, इलेवन को ये लिखा, ट्वेल्व को ये लिखा, थर्टीन को ये लिखा, फोर्टीन को ये, फिफ्टीन को ये। ये क्यों यूज करा, क्योंकि फिफ्टीन मतलब एक ही वर्ड में लिखा जाए, एक ही कैरेक्टर यूज हो, उसके लिए एफ यूज करा है। तो उन्होंने इसके लिए हेक्सा number system use करा जिसमें नंबर ज्यादा स्टोर होते थे। और हमारा जो भी हम ए लिखते हैं तो एक ही एक वैल्यू है सिक्सटी वन, वो हेक्सा में लिखा हुआ होगा।
ठीक है, तो हेक्सा नंबर ये एफ आएगा। तो कभी भी आपको numbersystem में नंबर लिखा होगा वहां पर one D one F one C लिखा है तो वो समझना वो हेक्सा है। और हेक्सा हमेशा ऐसा ही लिखा जाता है, एक्स फिफ्टीन ऐसा लिखा जाता है, मतलब ये हेक्सा है, यूँ समझ जाता है। तो हेक्सा नंबर, डेसिमल, ऑक्टल और एक हम जो यूज करते हैं वो बाइनरी। तो नॉर्मली, नॉर्मल हमने स्कूल में भी सीखा होगा, जब फोर नंबर सिस्टम्स आते हैं वो ये नंबर सिस्टम्स आते हैं। ठीक है, नेक्स्ट, तो ये numbersystem स्टोर कैसा करता है, तो वो हमारा numbersystem 001 इस तरह स्टोर करता है। देखो डाउन है मतलब जीरो, अप है मतलब one, zero one zero one इस तरह स्टोर करता है, मैग्नेटिक स्टोरेज। ए लिखा है तो ए की वैल्यू ऐसा आएगा, north south north south south north ऐसा कुछ भी लिखेंगे। तो ये मैग्नेटिक फील्ड है, इलेक्ट्रोलाइट। तो ये हमारा ए लिखा है तो ए की वैल्यू है zero one zero zero, small A का मतलब zero one one zero zero one. तो जो भी हम कैरेक्टर स्टोर करते हैं वो हेक्सा में स्टोर करता है, लाइक दिस। मैं एक एग्जांपल देता हूँ आपको। आ, मैं डेस्कटॉप पे जाता हूँ, यहाँ एक न्यू करता हूँ, एक शॉर्टकट नोटपैड बनाता हूँ। देखो नोटपैड एक अलग चीज़ है, वर्ड अलग है। तो मैं टेक्स्ट डॉक्यूमेंट बनाता हूँ और उसके लिखता हूँ टेस्ट, एंटर करता हूँ और यहाँ मैं कुछ वर्ड लिखता हूँ। देखो क्या लिखता हूँ, small A capital A small Z capital Z, A shift A cap space Z Z. कितने कैरेक्टर हुए कोई बताएगा कितने कैरेक्टर हुए?
यहाँ पे फोर की है और अगर बाइनरी सिस्टम में जाएंगे
टोटल कितने हुए? नहीं, कैरेक्टर कितने हुए यहाँ?
पांच पांच कैरेक्टर है।
पांच, क्योंकि स्पेस भी एक कैरेक्टर है। अगर मैं यहाँ एंटर लूंगा वो भी एक कैरेक्टर गिनाएगा।
हम्म, जी।
ठीक है, अगर मैं कुछ सिंबल भी रखूंगा, जो भी करूंगा वो एक कैरेक्टर गिना जाता है। तो यहाँ पर हम लिख रहे हैं कौन सी लैंग्वेज में, ए ए जेड जेड।
हम्म।
ध्यान रखना ये सब इंपॉर्टेंट चीज है। मैं इसको क्लोज करता हूँ, सेव करता हूँ। ठीक है, अब मैं विंडोज में जाता हूँ फिर से, वन मिनट। अभी यहाँ देख लो, मैं एक बार इसका वैल्यू बता रहा हूँ। देखो कैपिटल के ए की वैल्यू क्या है यहाँ पर लिखी है, देखो हेक्सा में क्या लिखा है, 41। हाँ, कैपिटल ए का वैल्यू क्या है, कैपिटल ए, स्मॉल ए का क्या है, 61, और जेड का क्या है, ये वैल्यू लिखी है। ठीक है, अब हम वो नोटपैड की प्रॉपर्टीज देखते हैं। ये क्या है प्रॉपर्टीज, तो देखो कितने बाइट्स खाए हैं,
सेवन बाइट।
सेवन।
क्यों, मैंने एक एंटर भी मारा था और दो एंटर मारे तो 7 बाइट्स हो गए।
हम्म हम्म हम्म।
ठीक है, ये एक चीज है। अब इसको मैं राइट क्लिक करके ओपन इन हेक्सा कोड में करता हूँ, open with H X D editor. देखो ये एच एक्स डी एडिटर एक प्रोग्रामर है, जो भी आप टाइप करते हो वो एच एक्स डी एडिटर में आता है। तो मैं H X D editor open करता हूँ, तो यहाँ पर दिखा है, देखो स्मॉल ए की वैल्यू क्या लिखी है इसने, 61, कैपिटल ए का क्या लिखा? 41। स्पेस का क्या लिखा?
ट्वेंटी।
हाँ, 20, five A, seven A, zero D enter.
ट्वेंटी। हम्म।
हाँ, और भी एक कुछ कैरेक्टर लिखा था वो जीरो ए आ गया इसका।
जीरो जीरो है।
ये क्या है? हेक्सा कोड है, ये हेक्सा है। तो ये हेक्सा मेन इंपॉर्टेंट है, हम जो भी सेव करते हैं, जो भी फाइल बनाते हैं, उसकी हेक्सा बनती है। अभी जैसे माइक्रोसॉफ्ट वर्ड की कोई फाइल है, सपोज ये, ये एक फाइल है, अब इसको मैं देखूंगा ना तो इसमें मशीन लैंग्वेज भी आएगी और बहुत ज़्यादा हो जाएगी। अब इसको एच एक्स में ओपन करूंगा ना तो ये ज़्यादा बताएगा। देखो देखो इसका कंटेंट, इसकी जो ये स्टार्टिंग स्ट्रिंग होती है, इससे पता चलता है ये वर्ड की फाइल है। फिर उसमें मैटर भी बहुत ज़्यादा होंगे क्योंकि ये page margin, left margin, right margin, header, footer, वो सब भी सेव करता है, तो इसलिए इसकी साइज ज़्यादा भी हो सकती है। आप खाली ए लिख के भी सेव करेंगे वर्ड में तो भी वो ज़्यादा फाइल लेगा, one M B, two M B, ठीक है, ओके। तो ये देखो इतनी सब फाइल बन रही है इसकी, ये मशीन लैंग्वेज है। तो मैं आपको समझाना क्या चाहता हूँ कि बेसिक टेक्स्ट फाइल जो कॉपी कॉन करके बनाते हैं या एडिट टेक्स्ट फाइल में बनाते हैं तो उसकी साइज अलग बनती है। तो ये हमारा कॉन्फ्लिक्ट है। तो ये एस्की का, एस्की का चार्ट है, एस्की लैंग्वेज। देखो यहाँ पर 20 है, हेक्सा में जाएंगे अगर 20 पे, तो 20 पे क्या है, एस पी मतलब स्पेस। बेल बजानी है मुझे तो उसका कैरेक्टर क्या आता था, 07, मतलब बेल बजाना। प्रोग्रामर वालों को पता है ये मशीन लैंग्वेज कैसा एंट्री करना प्रोग्रामिंग में। तो ये हमारा एस्की लैंग्वेज है, ठीक है। Small A, capital A, delete, enter, ये सब हमारा नॉर्मल।